दिल्ली दंगो पराधारित फिल्म 2020 दिल्ली की शूटिंग के लिए प्रोडक्शन की टीम इंदोर आई हुई है जहां शहर में भी फिल्म की शूटिंग हो रही है फिल्म को लेकर एक्टर विजेंदर काले और प्रदूशन डेवेंदर मालविये ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए अपने अनुभाव साझा किये वालिवुड नगरी मुंबई की तरजपल मिनी मुंबई कहे जाने वाले इंदोर शहर में भी अब फिल्मों की शूटिंग लगतार हो रही है जहां इसी कड़ी में दिल्ली दंगो की कहानी पर बन रही फिल्म 2020 दिल्ली की शूटिंग भी शिरू हो चुकी है जिसको लेकर कई नामी कलाकार और फिल्म की टीम इंदोर में मौझूद है फिल्म निर्देशक की कमान देवेंद्र मालवीय ने संभाली है जबकि फिल्म में ब्लिजेंद्र, काला चेतन, शर्मा, आकाश दीप, अरोडा, सिधार्थ, भारतवाज, भूपेश सिंग और समर जै सिंग जैसे मंझे हुए कलाकार एहम भूमिका में नजर आएंगे मिडास टच फिल्म के बेनर तले बन रही 2020 दिल्ली को कंट्री बॉइफ्रेंड और विज्वल वर्ड्स स्टूडियो द्वारा प्रोड्यूस किया जा रहा है पूरी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट टू फिनिश शेडियूल के आधार पर इंदोर में की जाएगी जहली और 2020 में ये जो फसाद हुए थे वहाँ पर तो कई बार चीजें जो गलत भी होती है वो हमें कुछ संदेश दे कर जाती है तो इस फिल्म का प्लॉट मैं रिगवेट की एक सूपती से ही मेरे दिमाग में आया था कि एकमसद विपरा बहुदा वजनती सकते एक है उसको फॉलो करने के तरीके या रास्ते अलग-अलग हो सकते हैं साथ ही हमारे देश में जो घट रहा है भी हमारे देश में जो डिवाइड है वो क्यूं है उसका क्या कारण है और किस तरह से इन चीजों का सुलूशन निकाला जा सकता है ये सब बातें इस फिल्म में देखने को मिलेगी और मैं जैसे की बता चुका हूँ कि ये फिल्म की कहानी जो सुबह नौ बज़े से रात के आठ बज़े के बीच की कहानी है 24 फरवरी को जब वहंदाबाद में नमस्ते टरंप प्रोग्राम हो रहा था उसके बाद वह आगरा गया और आगरा के बाद जब दिल्ली आ रहे होते हैं इसी दोरान उस दिन दिल्ली में दंगे भड़के थे और हमारी कल्पना के इसाब से जो सब्ते घटना है घट रही है जो ट्रू इविंट्स हो रहे है उसके इर्द गेर्द ये कहानी जो है हमारी चल रही है अब रही बात कि इंदौर को क्यों चूज़ किया गया तो एक तो वन टेक मैटड में फिल्म शूट करना थोगा डिफिकल्ट है बहुत ही इसमें टाइम टिकिंग प्रोसेस है आर्टिस को बहुत ज़्यादा रियलसल करने में तीन गुना ज़्यादा टाइम देना होता एस कंपेर टू शूट टाइम के एक वो चीज़ है दूसरा की हमें वो सारी गलिया चाहे हम अगर बात करें दोनों कम्यूनिटीज में देखते थे जो वहाँ पर जो दिक्कत हुई थी दोनों कम्यूनिटीज का जो एरिया कैसा हो सकता है तो चुकि मेरा हूम टाउन है इंदौर और इंदौर के लोग बड़े ही मिलंसार और बड़े ही सपूर्टिव है यहां का महोल अच्छा है और शूट करना यहां पर बहुत ही कह सकते हैं कि सहज होगा मझा चट पटन तो नहीं मिलेगा जैसे कि मैं करता आया हूँ यह थोड़ा सा डिफरेंट एक सीरिस मुद्दा है तो उसमें थोड़ा सा एक सीरिसनेस है और एक इस तरह का किरजार है जिसने अपनी जिंदगी को बहुत ही बूचालों से निकाल के बहुत ही बौकालों से निकाल के अपने आपको जीवित है वो बस नाम को जिसे कहते हैं कुछ होते ना कि इंसान उनको आप जिन्दा तो नज़ा आते हैं लेकिन एक्शनों को होते नहीं है उनकी आत्मा उनकी रूस अब कुछ मर गए होते हैं क्योंकि वो सिस्टम के अंदर पिस गए होते हैं तो इस तरह का एक किरजार है जो कि मेरे को देवन जी ने जब पहली वार सुनाया तो मुझे बड़ा इंट्रेस्टिंग लगा अच्छा लगा थोड़ा सा अलग करने को मिला और एक कलाकार को अगया चाहिए होता है कि थोड़ा सा अलग तरह से मिने तो मज़ा आता करने है तो उसके लिए हम कल से कर रहे हैं और कोशिच कर रहे हैं कि मतब इसको बिल्कुल जीवन तरीके से किया जाए और सबसे बड़ा जो एक्सपरिमेंट है वो यही है कि वन शॉट के स्टैल में इसको शूट कर रहे हैं तो उसके लिए हमको पूरी तैयारी भी बैसी करनी है और साथ के साथ जब हम उसको शूट करें तो परफेक्शन के साथ चीज लगे जब देखने को मिले तो लगे कि हाँ एक पूरा लंबा शॉट है जो कि मतब शुरुआ से लेकर करके अंति तक बराबर सिल्थले बार चल हम सिर्फ समझते हैं उन सब चीज़ों को और जो हमने देखा नहीं है इसको सिर्फ समझ के हिसाब से करना है तो डेफिनेटी थोड़ा सा डिफिकर तो होता है उसको करना है लेकिन फिर भी क्या होता है कि थोड़ा एक्स्पिरेंस है लाइफ का जो भी हमने काम किया हुआ तो हम किस तरीके से इसको ले जा पाएंगे वो सब साथ में मिल बाट करके ही कुछ भी मिस्टेक होगी तो उसको फिर वापस वरक आउट करेंगे तो उसी की रिहर्सरल्स और उसी की सब तैयारिया हैं हम लोग आप उने मिल की कर रहे हैं